नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को सुप्रभात, very good morning to all of you. आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करेंगे उनहत्तर हज़ार भर्ती में पेपर आउट का आरोपी जो वकील है वो भी हिरासत में है। कई लाखों रुपए और कई गाड़ियाँ, कई ढेर सारे कागजात बरामद हुए हैं। गड्ढे तक में खोद कर पैसे को छुपाया गया था, वो सारी चीज़ें निकाली जा रही हैं। और जिस प्रकार से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का सीधा संदेश और स्पष्ट संदेश था कि जो भी भर्ती प्रक्रिया में अड़चन डालेगा वो कानूनी हिरासत के अंतर्गत लेकर जाया जाएगा और अच्छी खातिरदारी भी होगी उसकी। सरकार ने याचिका दायर की है, चार सौ पचहत्तर पन्नों की याचिका है। कल मैंने आपको आ, शाम को और फिर देर शाम को एक लाइव सेशन के माध्यम से सारी चीज़ें एकदम स्पष्ट की थी कि पाँच सौ पन्नों के आसपास की याचिका दायर कर दी गई सरकार की तरफ से, जिसमें महत्वपूर्ण सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स हैं और उम्मीद उसमें यह भी है कि यूजीसी के द्वारा सारी क्रियाकलाप जो भी आई हैं उसमें भी वो भी समाहित हो। तो बहरहाल उसके बारे में आज देर शाम तक कई इंपॉर्टेंट अपडेट आपको देखने को मिल जाएगी चैनल से। सभी जिलों से मांगी गई शिक्षा मित्रों की संख्या, कितने शिक्षा मित्र कार्यरत हैं प्रत्येक जिले में, उनकी पूरी डिटेल मांगी गई है। भर्ती जल्द न हुई तो आ सकती है याचिकाओं की बाढ़। जी हाँ, जिस प्रकार से आप लोग देख ही रहे हैं कि भर्ती प्रक्रिया के सुचारू ढंग से चलने पर भी यहाँ पर याचिकाएँ लगातार दाखिल की जा रही हैं और भर्ती प्रक्रिया अब तो स्टे की स्थिति में बनी हुई है। अस्थायी रूप अस्थायी रूप से स्टे जो मिला है इसमें तो याचिकाओं की बाढ़ भी आ सकती है। तो जितनी जल्दी हो सके भर्ती प्रक्रिया सुचारू ढंग से पुनः शुरू हो सके, नहीं तो फिर प्रश्न चिन्ह यहाँ पर और भी उठने वाले हैं। सामान्य भर्ती को OBC का अंकपत्र जारी किया हुआ है, इसमें एक त्रुटि हो गई है उनके द्वारा और संशोधन का मौका नहीं मिला है, इसी वजह से ऐसा देखने को मिल रहा है। इस पर बातचीत करेंगे। और आवेदन में गलत रोल नंबर भरने वालों को राहत दी गई है हाईकोर्ट की तरफ से। आपकी बेंच प्रकाश पाड़िया जी जो जज हैं उन्होंने एकदम स्पष्ट कहा है कि इनको आपके जो सीधी सी बात है काउंसलिंग कमेटी, मैं बार बार यही बोलता आया हूँ, अगर आप वीडियोस फॉलो करते हो तो काउंसलिंग कमेटी ही अपने आप में सर्वोच्च होगी उस ज़िले में और वहीं उसके पास अधिकार होगा ये तय करने की कि आप योग्य हैं, आपके द्वारा ह्यूमन एरर हुआ है कि आपने जानबूझकर ये सारे क्रियाकलाप किए हैं, आप फर्जीवाड़े के अंतर्गत आते हैं, वो उनको तय करना है, ठीक है ना। तो ये मैं बार बार बोलता आया हूँ। चलिए फटाफट सारी अपडेट को कवर करते हैं। तो सबसे पहली न्यूज़ यहीं से स्टार्ट करते हैं। उनहत्तर हज़ार भर्ती में सरकार ने स्टे के ऊपर स्टे, यानी कि स्टे को रोकने के लिए डबल बेंच में पिटीशन अपनी दायर कर दी है। और यहाँ आप देख सकते हैं पिटीशन स्पेशल अपील नंबर एक सौ चौवन दो हज़ार बीस, पिटिशनर है exam regulatory authority Allahabad and others. Respondent आपके ऋषभ ही होंगे, ऋषभ मिश्रा एंड अदर्स, और काउंसिल जो हैं आपके अमित भदौरिया साहब हैं इन इधर से रिस्पॉन्ड करने के लिए, ठीक है। और काउंसिल पिटिशनर कौन है, सीएससी पैनल पूरा स्टेट का रहेगा। अब इम्पोर्टेंट बात यह है कि सरकार की तरफ से लगभग 475 पन्नों की पूरी दलीलें एक साथ पिटीशन दायर की गई, देख सकते हैं आप इसको। तो ये लीगल टीम की तरफ से भी अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिला। आखिरी पेज था चार सौ पचहत्तरवां पन्ना और उसी को इन्होंने टैग करते हुए सारी चीज़ें एकदम स्पष्ट की हैं, है ना। और इसमें इन्होंने एकदम स्पष्ट बात कही है कि अगर ऐसा अगर संभव हो कि सरकार की तरफ से कुछ बातें अगर मजबूती नहीं दिखती है तो हम अपने वकील को भी वहाँ पर उतारेंगे और उम्मीद करेंगे कि जितने भी नियुक्त अभ्यर्थी हैं वो इसमें सहयोग अपना प्रदान करेंगे ही करेंगे। सहयोग देखिए, सहयोग एक मानसिक सहयोग भी होता है, शारीरिक सहयोग भी होता है और एक आर्थिक सहयोग भी होता है। तो अभी फ़िलहाल आप लोग एकजुट रहिए, एकजुट एकजुट किस प्रकार से, जितने भी चयनित अभ्यर्थी हैं जिनके जिलों में जिनका चयन हो चुका है वो एकजुट रहें, वो किसी प्रकार से बिखरने नहीं चाहिए, तभी भर्ती प्रक्रिया को और भी मजबूती मिलेगी। आप six seven eight six seven अभ्यर्थी हैं और इतने ही रहने चाहिए एकजुटता के साथ, तभी आप सारी चीज़ों को डिफेंड कर पाएंगे। नहीं तो अभी आने वाले समय में इतनी याचिकाएं हैं, इतनी सुप्रीम कोर्ट में विपक्ष की तरफ से हर प्रकार संभव प्रयास किया जा रहा है कि कैसे भी करके इन सारी चीज़ों पर प्रश्न चिन्ह लगाया जा सके। लेकिन जब आपके साथ सरकार है, मुख्यमंत्री आपके साथ है, शिक्षा विभाग आपके साथ है और कोर्ट भी आपके संभवतः साथ रहेगी अगर सरकार आपके साथ मजबूती से लड़ रही है तो। तो आप सभी को एकजुट रहना सबसे अनिवार्यता होनी चाहिए। और एकजुट नहीं रहेंगे तो सीधी सी बात है, ऐसी टैगलाइन आपको देखने को मिलेगी संभवतः आने वाले समय में कि जल्द नहीं पूरी हुई उन्नत सहायक अध्यापक भर्ती तो बढ़ेंगी कानूनी मुश्किलें। रिजल्ट और मेरिट जारी होने के बाद कोर्ट में याचिका दाखिल, दूसरी की भी तैयारी हो रही है यहाँ पर। तो ये मैंने तो बहुत अच्छे से आपको बता दिया स्टार्टिंग में इस वीडियो के कि भैया भर्ती प्रक्रिया सुचारू ढंग से चल रही थी, तब इतनी ढेर सारी याचिकाएं दाखिल की गई, भर्ती को रोकने का प्रयास किया गया और संभवतः रोक दिया गया स्थायी रूप से। लेकिन अगर भर्ती अपने आप में रुकी हुई है तो कहीं ना कहीं इतनी याचिकाएं यहाँ पर, अब देखिए सबसे मोटा मोटा मुद्दा जो चल रहा है वो एमआरसी, ओवरलैपिंग, ईडब्ल्यूएस का जो मुद्दा चल रहा था वो चल ही रहा है अपने आप में, फिर बीएड का मुद्दा चल रहा है अपने आप में। अब इसके बाद अवमानना याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दी गई है, कट ऑफ मैटर तो चल ही रहा है सुप्रीम कोर्ट में। इतने मैटर हैं, इतने मैटर हैं, जिसको जैसा सुविधा अनुसार लग रहा है वो मैटर अपने हिसाब से दाखिल कर दे रहा है। संशोधन का मैटर चला था, हालांकि वो खारिज हो चुका है, लेकिन इतने मैटर हैं कि आप क्या कह सकते हैं इसी को। बार बार एक ही मैटर को फिर पिटीशन दायर कर दी जाएगी, फिर प्रश्न चिन्ह उठाने की कोशिश की जाएगी। हालांकि यहाँ पर आपकी एकजुटता सबसे ज़्यादा अनिवार्यता देखने को मिलेगी कि कितना आप मजबूत हैं अपनी एकजुटता को लेकर। सबसे महत्वपूर्ण बात, संशोधन को लेकर जब याचिका खारिज की गई थी प्राप्तांक और पूर्णांक को लेकर, तो लोगों के अंतर्मन में कल मैंने जब लाइव सेशन लिया तो इतने प्रश्न थे कि सर मेरा यहाँ पर क्रमांक गलत हो गया है और सर्टिफिकेट नंबर मैंने गलत भर दिया है या वहाँ पर एन ए लिख दिया है, नहीं उस समय अवेलेबल था अब अवेलेबल है, तो क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए।
तो देखिए भैया, एकदम स्पष्ट समझ लीजिए, जो बात वहाँ पर थी कि जो आपकी मेरिट को इफ़ेक्ट करे, मेरिट को आपका सर्टिफिकेट नंबर इफ़ेक्ट नहीं करता, आपका नाम इफ़ेक्ट नहीं करता, आपका एड्रेस इफ़ेक्ट नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ आपका प्राप्तांक और पूर्णांक मेरिट को इफ़ेक्ट करेगा। तो मेरिट को जो इफ़ेक्ट करता है उसके अलावा कोई भी आपकी मानवीय त्रुटि है तो उसको एफिडेविट से आप सुधार सकते हो, ठीक है ना। तो परेशान किसी को नहीं होना। हाँ, प्राप्तांक और पूर्णांक की अगर गलती है तो उसके लिए मैंने एकदम स्पष्ट बोला है कि संशोधन का यहाँ पर आपको कुछ भी प्रारूप देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन लेकिन काउंसलिंग कमेटी के पास पूरा अधिकार है कि वो इस पर अपनी राय दे ले। वो उसको अगर लगता है कि आपके द्वारा मानवीय त्रुटि हुई है तो वो आपको कंसीडर करेगी, आपको होल्ड पे रखेगी। और अगर उसको लगता है कि आप जानबूझकर ये क्रियाकलाप कर रहे हैं, फर्जीवाड़े के अंतर्गत है, तो आपको सीधा सीधा भगा देगी वहाँ से काउंसलिंग से। सीधी बात है, एकदम स्पष्ट तरीके से समझ लीजिए इस बात को। और इसी प्रकार में आवेदन में गलत रोल नंबर भरने वाली अभ्यर्थी को राहत मिल गई है। यहाँ पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उनहत्तर सहायक अध्यापक भर्ती में चयनित OBC वर्ग की अभ्यर्थी को राहत दे दी, लेकिन इसमें एकदम स्पष्ट इन्होंने बोला है कि हम कोई प्रकार की राहत नहीं देंगे, ये आपकी काउंसलिंग कमेटी यहाँ पर तय करेगी। यहाँ पर देख सकते हैं ना, कोर्ट ने कहा कि याची काउंसलिंग के समय कमेटी के समक्ष अपना प्रत्यावेदन दे और कमेटी उस पर सहानुभूतिपूर्वक विचार कर उचित निर्णय ले। यहाँ पर यह नहीं बोल दिया गया कि इसका बिल्कुल सही मान ले, निर्णय लेने की बात की गई है। तो कोई भी काम होगा तो उस पर आपकी सहानुभूतिपूर्वक ही काउंसलिंग कमेटी और उस ज़िले में, जिस ज़िले में आपकी काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग कमेटी ही अपने आप में सर्वोच्च होती है। मैं काफ़ी महीनों से बात बोलता रहा हूँ, फिर जब शासनादेश जारी हुआ तो उसमें भी ये बात एकदम स्पष्ट लिखी थी। तो आप जुड़े रहिए, सारी ऑथेंटिकेटेड चीज़ें ही आपको आपके समक्ष दी जाएंगी। अगली न्यूज़ महत्वपूर्ण है, सभी जिलों से मांगी गई शिक्षा मित्रों की संख्या और उनहत्तर सहायक अध्यापक भर्ती में कट ऑफ को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका में जवाब लगाने के लिए बेसिक शिक्षा परिषद ने सभी जिलों से कार्यरत शिक्षा मित्रों की संख्या मांगी है। कार्यवाहक सचिव विजय शंकर मिश्र ने शुक्रवार को सभी बेसिक शिक्षा अधिकारियों को पत्र भेजकर 12 जून तक जानकारी उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 21 मई के अपने आदेश में प्रदेश में कार्यरत शिक्षा मित्रों की जानकारी चाही थी। सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि गुरुवार को रुपए लेकर परीक्षा पास कराने के रैकेट का भंडाफोड़ होने पर परीक्षा निरस्त करने की मांग उठ गई है, उठ सकती है। आर्थिक आधार पर कमजोर वर्ग के लिए ये ई डब्ल्यू एस वाला है, अड़सठ पाँच सौ के जो एन ओ सी के लिए यहाँ पर मांग कर रहे हैं। मतलब इतनी याचिकाएं हैं। और सोचिए, एक याचिका है बारह हज़ार सीटों को ऐड करने की है, एक याचिका है शिक्षा मित्रों के द्वारा कि सैंतीस हज़ार रिक्त सीटों पर इसको रिजर्व कर दिया जाए बस शिक्षा मित्रों के लिए। मतलब इतनी याचिकाएं डाल दी गई हैं कि खुद ना खुद इतना पेंच फंसता जा रहा है भर्ती में। सब कोई देखें, और ये याचिकाएं क्यों जा रही हैं? क्योंकि इंसान व्यक्तिगत होता जा रहा है अपने हिसाब से कि कुछ भी हो मुझे इससे नहीं मतलब है, मुझे एक सीट चाहिए, मतलब है हमारी ये रिज़र्व होनी चाहिए। तो ऐसा सब लोग रिज़र्व करने लगे कि भैया तो भर्ती प्रक्रिया तो होने से रही, है ना। आप अपने हिसाब से चाहोगे सरकार तो उस पर मानेगी नहीं, कोर्ट अपने हिसाब से चाहेगी तो उस पर तो होगा नहीं। जिस प्रकार से वो करना चाह रहे हैं, जिस प्रकार को उनके पास नियम कानून है, वैसे ही फॉलो होने वाले हैं। और यहाँ पर वही है, उन्हें शिक्षा भर्ती में डबल बेंच में विशेष अपील दायर कर दी गई है। जानकारी बेसिक शिक्षा विभाग के महानिदेशक विजय किरण आनंद ने दी। पाँच सौ पन्नों में सरकार ने अपना पक्ष रखा है। सरकार को केस नंबर आ, मिल गया है। आप सभी को मॉर्निंग में मैंने दिखा दिया एक सौ छप्पन दो हज़ार बीस है शायद। एक सेकंड में उसको एक बार और रिपीट कर देता हूँ। तो एक सौ छप्पन नहीं है, माफ़ करिएगा, एक सौ चौवन है, ठीक है ना। हम लोग की जो केस एक सौ छप्पन बटा दो हज़ार उन्नीस चल रहा था तो वहीं रट गया था हम लोगों को। एक एक चौवन है, ठीक है, इसको याद रखे रहिएगा। इस बार अपील विशेष अपील एक सौ चौवन दो हज़ार बीस है, इसी से हम लोग सारी अपडेट देखेंगे। और पेपर आउट के चक्कर में कई लोग यहाँ पर आपके पकड़े गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेपर आउट का आरोपी वकील भी हिरासत में है। चौबीस लाख रुपए, दो लैपटॉप, एक कॉपी, दो गाड़ियाँ बरामद की गई हैं। और इनके द्वारा ठेका लिया जाता था प्रत्येक भर्ती का, ज़रूरी नहीं कि बस यही भर्ती हो, कई भर्तियों का लिया जा रहा था। तो भंडाफोड़ तो हुआ है और हिरासत में इतने लोग आपके समक्ष देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इनके द्वारा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरोपियों ने परीक्षा पास कराने के लिए साढ़े, देखिए फंसे कहाँ से ये हैं, सीधी बात ये है कि जिन अभ्यर्थी ने पैसा दिया था यहाँ पर, है ना, वो तो पास कराने के लिए पैसा दिए थे, अब वो पास हो नहीं पाए वहाँ से, तो वो तो पकड़े जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है, क्योंकि इनके द्वारा ये काम तो हुआ था। अगर पास हो गए होते तो भैया बताते काहे लिए, क्यों बताते ये। तो अब तो पकड़े गए हैं, अब इनके साथ कि अब तो मरना है ही हमको, यानी कि फंसना तो है ही हमको, तो हम खुद क्यों फंसे, लोगों को और भी फंसाएंगे जिसमें लिप्त हैं। इसी वजह से सारी चीज़ें पकड़ी गई हैं। और कहीं ना कहीं अब ये एक सरकार के लिए बहुत बड़ा दायित्व तो होगा कि इसको सभी चीज़ों को एकदम स्पष्ट करते हुए भर्ती प्रक्रिया पर जितना प्रश्न चिन्ह उठ रहे हैं उनको हटाने का वो काम करे। और एक आपको अंक पत्र देखने को मिल रहा होगा, किसी सामान्य अभ्यर्थी का है और उसमें OBC जाति वहाँ पर OBC लिखी हुई है, तो सामान्य अभ्यर्थी को OBC का अंक पत्र ये जारी किया गया है। उनहत्तर शिक्षक भर्ती में आवेदन करते समय हो गई थी गलती, संशोधन की मांग कोर्ट ने खारिज होने के बाद बढ़ी हैं दिक्कतें उनके लिए। तो कहीं ना कहीं अब इनको एफिडेविट से काम करना पड़ेगा। और यहाँ पर यही है प्रश्न चिन्ह, अर्चना तिवारी जी हैं, इनको OBC का अंक पत्र जारी किया गया था, उसको सामान्य के कट ऑफ सत्तानवे अंक से अधिक 114 अंक मिले हैं। उन्होंने सचिव बेसिक शिक्षा परिषद के पास आवेदन में संशोधन का आग्रह किया, लेकिन शासन एवं कोर्ट की अनुमति नहीं मिलने से आवेदन में बदलाव नहीं किया जा सकता। काउंसलिंग के दौरान OBC का प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं करने की दशा में सामान्य के कट ऑफ से अधिक अंक पाने के बाद भी अभ्यर्थी को चयन से बाहर किया जा सकता है। वहीं अभ्यर्थियों के बीच ऐसी भी चर्चा है कि बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से जारी मेरिट में अर्चना को जगह मिली होगी। काउंसलिंग के समय जनपदीय समिति की ओर से OBC प्रमाण पत्र मांगे जाने पर वह आरक्षण का दावा छोड़कर सामान्य वर्ग में काउंसलिंग करवा सकती है। सचिव परीक्षा एवं अनिल भूषण ने आ, का कहना है कि अभ्यर्थी ने शिक्षक भर्ती में आवेदन के समय ही गलत गलती फॉर्म भर दिया था। अब परीक्षा संस्थान भी गलती बढ़ने की कोशिश हो रही है।
जब फॉर्म आपने गलत भरा है वो आप परीक्षा संस्थान के ऊपर गलती थोपने की बात यहाँ पे हो रही है। हालांकि इस पर ये बात नहीं होनी चाहिए। अगर आप इसके योग्य हैं और वैलिडेट किए जाते हैं तो आप एक एफिडेविट लेकर काउंसलिंग समिति के समक्ष प्रस्तुत हो जाइएगा। अगर वो आपको योग्य मानते हैं तो आपको कंसीडर करेंगे, अन्यथा की केस में आपको कंसीडर नहीं करेंगे। तो ये आज के प्रमुख न्यूज़ अपडेट रही है। बाकी लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए Rai Educational के साथ। Thank you so much.